बच्चों, आशा करता हूं कि इस सीरीज का जो पहला लेक्चर था उससे आपको टेम्परेचर के काइनेटिक इंटरप्रिटेशन को समझने में काफ़ी मदद मिली होगी। और इस कोर्स को अब आगे बढ़ाते हैं और आज हम लोग देखते हैं आइडियल गैस और रियल गैस के बारे में। जो चीज़ें हम लोग इलेवेंथ में पढ़ चुके हैं एक बार उनको रिकॉल करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। तो शुरुआत करते हैं आइडियल गैस से। तो हम सब लोग जानते हैं कि आइडियल जैसी कोई चीज़ होती नहीं है। इसका मतलब ये केवल एक आइडियल गैस की एक कल्पना मात्र है कि मतलब कोई एक ऐसी गैस होती होगी, जबकि ये क्या है, ये वो गैसें हैं जो हमारे वातावरण में, हमारे इस ब्रह्मांड में पाई जाती हैं। तो आइडियल गैस मतलब आदर्श गैस। आदर्श गैस का मतलब कि एक ऐसी गैस जो केवल गैसियस स्टेट में ही रहे, यानी जिसको ना तो हम लिक्विड फॉर्म में ना ही सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। यानी आइडियल गैस वो गैसें हैं जिन्हें हम क्या नहीं कर सकते हैं, लिक्विफाई नहीं कर सकते हैं, यानी can not be liquefied. और जो रियल गैसेस हैं इनको हम क्या कर सकते हैं, इनके टेम्परेचर को लो करके, यानी लो टेम्परेचर पर प्रेशर बढ़ा करके, at low temperature and high pressure can be liquefied. यानी जो रियल गैसेस होती हैं उन्हें हम लोग कम ताप पर और उच्च दाब लगा करके, तो टेम्परेचर कम होने से क्या होगा, उनके मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी कम होगी, यानी मॉलिक्यूल्स के मोशन करने की टेंडेंसी कम हो जाएगी। और जब आप प्रेशर लगाएंगे तो मॉलिक्यूल्स पास पास आएंगे और धीरे धीरे एक ऐसी कंडीशन आ जाएगी कि उनके जो इंट्रामॉलिक्यूलर डिस्टेंस है, यानी इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस जो है अणुओं के बीच की दूरी, वो किस रेंज में आ जाएगी, लिक्विड्स की रेंज में आ जाएगी और ये गैसें क्या हो जाएंगी, लिक्विफाई हो जाएंगी। तो पहला तो ये डिफरेंस है कि ये आइडियल है, ये केवल गैसियस स्टेट में ही रहती है, जबकि इसको हम लिक्विफाई कर सकते हैं। फिर जो काइनेटिक थ्योरी ने जो दो पॉस्टुलेट दिए, कई पॉस्टुलेट वैसे दिए, हमें तो यहाँ पर लिक्विफिकेशन पढ़ना है तो हमें कुछ ही चीजों की जरूरत है। सेकंड नंबर क्या है कि जो हमारी आइडियल गैस है इसके जो पार्ट मॉलिक्यूल्स होते हैं उनका वॉल्यूम निग्लिजिबल होता है, यानी इसके मॉलिक्यूल्स का साइज बहुत छोटा होगा। लेकिन यहां पर क्या होगा, Volume of molecules is large, यानी इसके जो मॉलिक्यूल्स होंगे वो रिजिड होंगे, ठीक है ना। तो रियल गैस के जो मॉलिक्यूल्स हैं उनका वॉल्यूम हम निग्लिजिबल नहीं ले सकते हैं। तीसरी प्रॉपर्टी कि ये चूंकि गैसेस स्टेट में रहती है, यानी इसके मॉलिक्यूल्स के बीच में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस जीरो नहीं लगते हैं। Intermolecular forces are not present. जबकि यहां पर क्या है, अंतराणविक बल लगते हैं, कुछ ना कुछ जरूर लगेंगे। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस are present, ठीक है। उसके बाद क्या है देखिए, ये गैस लॉज को फॉलो करती हैं, यानी टेम्परेचर, प्रेशर और वॉल्यूम की किसी भी वैल्यू के लिए ये गैस लॉज को फॉलो करती हैं। और ideal gas equation P V is equal to N R T, इसको ओबे करेंगी, इसको फॉलो करेंगी। लेकिन ये जो रियल गैसेस हैं ये क्या दिखाती हैं, डेविएशन शो करती हैं। इस Ideal gas equation से क्या करती हैं, डेविएशन शो करती हैं। यानी कुछ कंडीशन में तो ये इस लॉ को फॉलो करेंगी, यानी बहुत कम प्रेशर और हाई टेम्परेचर पर। यानी हाई टेम्परेचर का मतलब क्या हो, सारी की सारी एनर्जी किसमें हो, काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में हो, यानी मॉलिक्यूल्स खूब दूर दूर हो, उनके बीच में लगने वाला इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स क्या हो जाए, निग्लिजिबल हो जाए और प्रेशर कम हो जाए। ठीक है, तो प्रेशर कम रहेगा तो मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के पास नहीं आ पाएंगे, यानी ये कंप्लीटली आइडियल गैस की तरह बिहेव करती हैं रियल गैसेस। तो कुछ ऐसी रियल गैसेस हैं जो जिनके मॉलिक्यूलर साइज बहुत स्मॉल होते हैं, जैसे हाइड्रोजन हो गई, ऑक्सीजन, हीलियम और जितने भी मोनोएटॉमिक इनर्ट गैसेस हैं, यानी एक परमाणु जो अक्रिय गैसें हैं, ये सारी की सारी क्या हैं, लो प्रेशर और हाई टेम्परेचर पर रियल गैस की तरह बिहेव करती हैं और इसका गैस इक्वेशन को फॉलो करती हैं, Ideal gas equation को। इसके अलावा अगर कोई कंडीशन होगी तो ये किसे फॉलो करेंगी, रियल गैस इक्वेशन को, जो किसने दिया था, वंडरवॉल से, उसको हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। तो यहां पर चूंकि हम हमारा जो मेन टॉपिक है वो है एंड्रयूज कर्व पढ़ना। तो एंड्रयूज ने क्या किया था, कार्बन डाइऑक्साइड के लिए आइसोथर्मल कर्व ड्रॉ किए थे लिक्विफिकेशन के, यानी कार्बन डाइऑक्साइड को लिक्विफाई किया और उसका जो बिहेवियर था उसका पीवी ग्राफ खींचा अलग अलग टेम्परेचर पर। तो यहां पर हमें देखना है कि P और V का रिलेशन कैसे होगा, और P और V के रिलेशन को बताने वाला जो गैसियर गैसियस लॉ है वो है Boyle's Law. तो हम लोग चलते हैं और देखते हैं Boyle's Law पे किस तरीके से आइडियल गैसेस बिहेव करती हैं और कैसे Real gasses बिहेव करती हैं। शुरू करते हैं Boyle's Law से, जो ये बताता है कि कांस्टेंट टेम्परेचर पर किसी आइडियल गैस का जो वॉल्यूम होता है वो उसके प्रेशर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, यानी V is inversely proportional to P, यानी प्रेशर हम बढ़ा देंगे तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, यानी गैस कंप्रेस हो जाएगी, और प्रेशर कम कर लेंगे तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा, एक्सपेंड हो जाएगा। जैसे ये कंटेनर है, इसमें एक पिस्टन लगा हुआ है और सपोज कीजिए कि यहां पर क्या भरी भरी हुई है, one mole of ideal gas. तो अगर आप इसको नीचे करेंगे यानी प्रेशर बढ़ाएंगे तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा, ये पिस्टन हो सकता है यहां पर आ जाए और वॉल्यूम क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। इसी तरह से अगर इस पिस्टन को ऊपर की तरफ खींच लीजिए तो वह प्रेशर कम हो जाएगा और वॉल्यूम क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो यहां से आ गया हमारा P V is equal to constant. इसी तरीके से चार्ल्स लॉ है जो कांस्टेंट प्रेशर पर वॉल्यूम और टेम्परेचर में रिलेशन को दिखाता है, ये आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। और वो क्या आता है, V is directly proportional to absolute temperature of gas, यानी volume of gas at a constant pressure, volume of gas is directly proportional to its absolute temperature, यानी स्थिर दाब पर किसी गैस का जो आयतन होता है वो उसके परम ताप के अनुक्रमानुपाती होता है। और अगर इन दोनों रूल्स को हम एक साथ कर लें तो यहां से हमारा क्या आ जाएगा, V is proportional to T upon P या V is equal to R T upon P, या यहां से आ जाएगा आपका P V is equal to R T। ये किसके लिए है, वन मोल के लिए। अगर हमने n मोल ले ली है गैस की तो ये क्या आ जाएगा, P V is equal to N R T। यही हमारा क्या है, Ideal gas equation है। और अगर हम एक फैक्टर डिफाइन करें Z, क्या डिफाइन करें, Z, और Z की वैल्यू क्या हो, P V upon N R T। तो ये Z यहां पर क्या कहलाएगा, कंप्रेसिबिलिटी कोफिशिएंट। Z क्या कहलाएगा, कोफिशिएंट ऑफ कंप्रेसिबिलिटी, संपीड्यता गुणांक कहलाएगा।
coefficient of compressibility. और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, Z Z को जानना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि Z ये बताता है, Z से हमें पता क्या क्या लगता है। पहली चीज nature of deviation, nature of deviation, यानी जो रियल गैस है वो कैसा डेविएशन शो कर रही है, पॉजिटिव डेविएशन या नेगेटिव, यानी रिक्वायर्ड अमाउंट से क्वांटिटी की वैल्यू अगर ज्यादा है, जैसे जितना प्रेशर होना चाहिए अगर उससे ज्यादा प्रेशर आ रहा है तो ये पॉजिटिव डेविएशन हुआ, और जितना प्रेशर होना चाहिए या जितना वॉल्यूम होना चाहिए उससे कम वॉल्यूम अगर आ रहा है तो ये क्या हो गया, निगेटिव डेविएशन हो गया। तो पहली चीज ये डेविएशन के नेचर को बताता है Z। दूसरी चीज क्या करता है, गैस के एक्सपेंशन या कंप्रेशन को बताता है, एक्सपेंशन और कंप्रेशन को बताएगा। चीज ये बताएगा कि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन डोमिनेट कर रहे हैं या फोर्स ऑफ रिपल्सन, यानी अट्रैक्शन या रिपल्सन, इन दोनों में से कौन से डोमिनेट कर रहे हैं। अगर गैस एक्सपेंड कर रही है यानी इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस कैसे लग रहे हैं, रिपल्सन के लग रहे हैं, और अगर गैस कंप्रेस हो रही है तो इसका मतलब मॉलिक्यूल्स के बीच में अट्रैक्शन डोमिनेट कर रहा है। चौथी जो चीज ये बताता है, ये बताता है V real up to V ideal, यानी किसी गिवन टेम्परेचर और प्रेशर पर रियल गैस के वॉल्यूम और आइडियल गैस के वॉल्यूम का रेशियो। ठीक है, यही यही फैक्टर जो ये बताता है कि गैस एक्सपेंड कर गई है या कंप्रेस कर गई है। तो देखते हैं कि किस तरीके से ये डेविएशन हम लोग Boyle's Law का देख रहे हैं। ठीक है, चलिए आगे ग्राफ से आपको मैं बताता हूं। तो देखिए Boyle's Law क्या है, P into V is equal to constant, और इसका अगर हम ग्राफ लेते हैं तो ये x into Y, इसमें से एक को x एक को y axis पे लिया जाएगा, तो x into Y बराबर कांस्टेंट, और ये किस कॉनिक सेक्शन का ग्राफ इक्वेशन है, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला यानी समकोणिक अतिपरवलय का। तो इसका ग्राफ देखिए कैसा आएगा, जो आइडियल गैस फॉलो करेगी वो आएगा इस तरीके से, ये ग्राफ आएगा। लेकिन जो रियल गैसेस हैं उनका डेविएशन कैसे होता है, ठीक है, इस तरीके से ये डेविएट करती हैं। यानी देखो सपोज करो अगर आप यहां कहीं इस पॉइंट से ऊपर ले लो कोई टेम्परेचर, कोई प्रेशर यहां पे ले लो, सपोज कीजिए ये प्रेशर, तो इस प्रेशर पे देखिए ये हमारा है we ideal, ये क्या है we ideal, यानी आइडियल गैस का वॉल्यूम है, और ये क्या है रियल गैस का वॉल्यूम है, यानी ये we real है। तो इस प्रेशर पर सपोज कीजिए P one पर, P one पर क्या है, ये V real is greater than V ideal है ना। इसका मतलब V real upon, तो यहां पर Z की वैल्यू क्या आ जाएगी, ग्रेटर देन वन। क्यों? क्योंकि Z क्या होता है, Z is equal to V real upon V ideal. तो V real बड़ा है और V real V ideal छोटा है इससे, तो Z क्या हो जाएगा, ये एक से बड़ा। इसका मतलब देखिए गैस का वॉल्यूम होना चाहिए था ये वैल्यू, और गैस का वॉल्यूम है कितना, उससे ज्यादा वैल्यू, यानी गैस क्या हो गई, एक्सपेंड हो गई। तो इसका मतलब जब Z की वैल्यू क्या होगी, एक से बड़ी होगी, ठीक है ना, जब कोफिशिएंट ऑफ कंप्रेसिबिलिटी क्या होगा, एक से बड़ा होगा। तो यहां पर हम लोग एक चार्ट देखते हैं, Z is equal to one, sorry Z is greater than one और Z is less than one पर, क्योंकि Z बराबर वन तो हमारा आइडियल गैस का कंडीशन है। तो जब Z एक से बड़ा होगा तो इस केस में देखिए क्या होगा, V real is greater than V ideal, यानी एक्सपेंशन हुआ। अब एक्सपेंशन हुआ तो इसका मतलब क्या हो गया कि रिपल्शन के फोर्स डोमिनेट कर रहे हैं, यानी जो अंतराणविक बल है वो प्रतिकर्षण के ज्यादा लग रहे हैं। और यहां पर एक चीज जो और आई सामने कि पहली चीज हम लोगों ने देखा एक्सपेंशन हुआ, दूसरा ये, तीसरा रिपल्शन का फोर्स लगा, और चौथी चीज ये डेविएशन है कैसा, वॉल्यूम होना चाहिए था इतना, है कितना, उससे ज्यादा, ठीक है। तो ये कैसा डेविएशन हुआ, पॉजिटिव डेविएशन। कैसा है, पॉजिटिव डेविएशन। ये कैसा डेविएशन है, यानी अगर हमारा Z एक से बड़ा होगा तो गैस एक्सपेंड करेगी, रिपल्शन के फोर्स डोमिनेट करेंगे, रियल गैस का वॉल्यूम आइडियल गैस के वॉल्यूम से ज्यादा होगा, है ना, और जो डेविएशन है, लॉस है, वो कैसा है, पॉजिटिव डेविएशन है। इसके उल्टे अगर देखिए इससे नीचे हम लोग एक प्रेशर लें, तो देखो अब ये आ गया आपका V real और ये आ गया V ideal, यानी होना चाहिए था इतना वॉल्यूम लेकिन है कितना, उससे कम। तो यहां पर देखो आप क्या हो जाएगा इस इस पॉइंट के लिए V real is less than V ideal, तो V real is less than V ideal, यानी गैस को इतना वॉल्यूम कवर करना चाहिए था लेकिन गैस क्या है उससे कम वॉल्यूम में आ रही है। इसका मतलब गैस क्या हो गई, कंप्रेस हो गई। अब अगर यहां से हम लोग इस V ideal को नीचे ले आइए तो ये V real upon V ideal will be less than one, यानी Z क्या हो गया, एक से कम हो गया। तो यहां पर क्या हो गया, कंप्रेशन हुआ, यानी गैस कंप्रेस हो गई है। कंप्रेस होने का मतलब क्या हो गया कि मॉलिक्यूल्स में अट्रैक्शन बढ़ गया है। इसका मतलब अट्रैक्शन के फोर्सेस क्या हो रहे हैं, हावी हो रहे हैं, डोमिनेट कर रहे हैं। और ये कैसा डेविएशन है, वॉल्यूम होना चाहिए था ज्यादा, है कम, यानी वैल्यू कम है, इसका मतलब ये निगेटिव डेविएशन शो कर रही है। तो ये एक छोटे से चार्ट से मैंने आपको ये समझाने की कोशिश की है कि किस तरीके से जो Real gasses हैं वो नॉर्मल कंडीशन में जो हमारे Ideal gas equation होते हैं या हमारे जो गैसेस लॉज हैं जिन्हें आइडियल गैस फॉलो करती है, कैसे उससे डेविएट करते हैं। और यहाँ पर केवल मैंने किसका लिया है, पीवी डायग्राम लिया, यानी आइसोथर्म खींचा है। ये किसी निश्चित टेम्परेचर पर है, क्योंकि हमें अब जो बात करनी है आगे वो आइसोथर्म्स पर ही करनी है, यानी समतापी वक्रों पर ही करनी है। ठीक है, तो इसको बताने की कोशिश की है। जरा सा हम लोग एक और चीज देख लेते हैं कि कैसे Z P के साथ वेरी कर रहा है। आप देख रहे हो कि जब प्रेशर ज्यादा है, हाई प्रेशर है, तो Z एक से बड़ा है, Z की वैल्यू वन से क्या है, बड़ी है। लो प्रेशर पर Z क्या है, एक से छोटा है, यानी नेगेटिव होगा। ठीक है, और एक प्रेशर टेम्परेचर की वैल्यू है जिस पर Z की वैल्यू किसके बराबर होगी, एक के बराबर, वो ये पॉइंट जहां पर V real V किसके बराबर है, आइडियल के बराबर होगा। तो हम लोग ग्राफ देखते हैं कैसे कि किस तरीके से जो हमारा Z है वो प्रेशर और टेम्परेचर के साथ वेरी करता है। ठीक है, तो देखिए ये मैं Z का P के वर्सेस ग्राफ खींच रहा हूं। ये वैल्यू मैंने मान ली है Z is equal to one. अब देखते हैं कैसे, तो ये एक्सपेरिमेंटल ग्राफ है, इसको मैं बना करके आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं। तो हाइड्रोजन और हीलियम उनको लिक्विफाई करना बहुत टफ है, तो उसके लिए उनका जो ग्राफ आता है वो इस तरीके से आएगा, ये इस तरीके से हाइड्रोजन और हीलियम के लिए। लेकिन बाकी और गैसेस के लिए जैसे नाइट्रोजन हो गई, मीथेन हो गई, कार्बन डाइऑक्साइड हो गई, उसके लिए ग्राफ कैसे आता है, सपोज कर लीजिए नाइट्रोजन के लिए है, ये मीथेन के लिए है, और ये हो गई हमारी कार्बन डाइऑक्साइड के लिए, ठीक है ना। अब इसमें पूछा जाए कि कौन ज्यादा डेविएशन शो कर रही है, तो आप देखिए कि ये एक वैल्यू से कौन सबसे ज्यादा नीचे गई है, कार्बन डाइऑक्साइड, यानी इसका डेविएशन सबसे ज्यादा होगा, इसका डेविएशन और कम होगा, और नाइट्रोजन का डेविएशन बहुत कम होगा, ठीक है। तो ये क्या था, ये था Z का किसके वर्सेस, प्रेशर के वर्सेस, कि प्रेशर के साथ कैसे। और देखिए लो प्रेशर पे है ना, लो प्रेशर पे कैसे हो रहा है, एक से नीचे जा रहा है, Z की वैल्यू एक से नीचे हो रही है, यानी लो प्रेशर पर Z की वैल्यू क्या हो रही है, लेस देन वन आ रही है। और जैसे जैसे प्रेशर बढ़ा रहे हैं वैसे वैसे क्या हो रहा है, ये बढ़ रहा है, और इस पॉइंट पर ये आइडियल गैस की तरह बिहेव कर रही है। यहाँ पर जहां Z is equal to one हो जा रहा है, यहाँ ये आइडियल गैस की तरह बिहेव कर रही हैं। और उसके बाद और प्रेशर अगर हम बढ़ाते हैं तो ये क्या हो जाता है, Z एक से ज्यादा हो जाता है। यानी पहले गैसें क्या हुई, कंप्रेस हुई, और उसके बाद फिर ये एक्सपैंड हो रही हैं, ठीक है। तो ये क्या था, Z का P के साथ में ग्राफ। अब देखना है Z का T के साथ में, यानी टेम्परेचर के। तो टेम्परेचर नहीं, ग्राफ तो हम लोग Z और P का ही खींचेंगे, लेकिन अभी हम लोगों ने क्या किया, डिफरेंट डिफरेंट गैसेस के लिए खींचा। तो अब क्या करेंगे, एक ही गैस का ग्राफ खींचते हैं अलग अलग टेम्परेचर पे। देखिए इसका ग्राफ जो आएगा, ये सपोज करिए कोई एक टेम्परेचर लिया गया टी वन, तो उसका ग्राफ ऐसे आया, ये है टी वन। टेम्परेचर को और बढ़ाया गया तो ये ग्राफ इस तरह से आया टी टू। टेम्परेचर को और बढ़ाया गया तो ये आ गया टी थ्री, और टेम्परेचर को और बढ़ाया गया तो ये ग्राफ कैसा आया, ये सीधी लाइन आ गई, और इसको नाम दिया गया टी बी। ये बॉयल्स टेम्परेचर है। किसी गैस का बॉयल टेम्परेचर वो उसका केल्विन स्केल पर वो टेम्परेचर होता है जिस पर वो किसकी तरह बिहेव करती है, Z की वैल्यू वन पर, यानी आइडियल गैस की तरह बिहेव करती है। और यहां पर देखिए क्या है कि टी वन से बड़ा है टी टू, टी टू से बड़ा है टी थ्री, उससे बड़ा है टी बी, और इससे बड़ा अगर हम एक ले ले टी फोर, तो ये ग्राफ अब ऐसे आ जाएगा टी फोर के लिए। तो आप देख रहे हैं कि टी वन से लेकर टी बी तक, यानी बॉयल्स टेम्परेचर तक, जैसे जैसे टेम्परेचर राइज हो रहा है वैसे वैसे गैस किसकी तरफ जा रही है, आइडियल बिहेवियर की तरफ शिफ्ट हो रही है, यानी रियल गैस किसमें कन्वर्ट हो रही है, आइडियल गैस में। और यही हमारी एजम्पशन है कि हाई टेम्परेचर पर और लो प्रेशर पे तो जैसे जैसे हमारा टेम्परेचर हाई हो रहा है वैसे वैसे क्या हो रहा है, जो हमारी रियल गैस है वो किसकी तरफ, आइडियल गैस की तरफ जो है, यानी अपने नेचर को आइडियल गैस के नेचर में कन्वर्ट कर रही है। ठीक है, तो ये Z का वेरिएशन था टेम्परेचर और प्रेशर के साथ में। और आज की क्लास को यहीं पर रोकते हैं। जो हमारा नेक्स्ट सेशन होगा इसमें हम लोग देखेंगे एंड्रयूज कर्व या एंड्रयूज एक्सपेरिमेंट, जिसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि एंड्रयूज ने कार्बन डाइऑक्साइड को लिक्विफाई करके उसका जो आइसोथर्म खींचा था उससे उन्होंने क्या रिजल्ट निकाले और कैसे फिर वंडर वॉल इक्वेशन आया, क्या आगे की घटनाएं हुई, वो हम लोग अगले चैप्टर में पढ़ेंगे, यानी अगले लेसन में देखेंगे।